आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friends, तो अभी जो हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं दोस्तों वो है कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स पर बेस्ड हमारी, जिसमें हमें क्या करना होता है, हमें ये देखना होता है कि जो पैसेज हमें दिया गया है उसका क्या मीनिंग है और उसमें जो हमारा ऑथर है वो क्या कहना चाह रहा है। तो हमें बेसिकली उसे कॉम्प्रिहेंड करना है और फिर हमें इस पैसेज के एंड में इसके बेसिस पर एक क्वेश्चन दिया जाता है जो उसका हमें जवाब देना होता है और वो हमें इस कंटेंट को पढ़ने के बाद ही आइडिया लगता है कि क्या जवाब है। तो आइए दोस्तों चलते हैं आप पैसेज की तरफ और पैसेज का मीनिंग निकालते हैं। तो दोस्तों पैसेज कहता है, Once upon a time there lived a queen in the city of Banaras. तो एक बार की बात है, once upon a time मतलब एक बार की, तो एक बार की बात है एक रानी रहती थी बनारस शहर में। हर नेम वॉज खेमा। तो यहाँ पर क्या बता रहे हैं, उनका नाम बता रहे हैं। Her name was Khema and she was the wife of king Bahupataka. और वो किन की पत्नी थी? वो पत्नी थी राजा बहुपताका की। तो ये हमारे राजा का नाम है। आगे चलते हैं। One night the queen had a dream of beautiful golden goose that spoke with great wisdom, almost as if he was a sage. तो एक रात क्या हुआ, महारानी को सपना आया, स्वप्न कहते हैं उसे, स्वप्न आया कि उन्होंने एक बहुत ही सुंदर स्वर्ण बतख देखा। दोस्तों गूज और बतख में ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं है, हंस भी कुछ लोग कहते हैं इसको, लेकिन यहाँ पर हम लार्जर मीनिंग में बतख फैमिली से इसको लेंगे। तो ये मीनिंग क्या है, बतख ही लेंगे। तो इस बतख ने क्या किया, इस बतख ने बहुत ही विजडम के साथ महान लोगों की तरह बात करी और काफ़ी बुद्धिमान बात करी महारानी से। इस तरह almost as if he was a sage, इस तरह बात करी कि वो शायद एकदम से एक महात्मा ही हो, वो एक संत ही हो, राइट। तो संत लोगों में बुद्धि होती है, इन the sense वो हर एक चीज़ को काफ़ी अच्छे तरीके से देखते हैं। तो यहाँ पर वही मीनिंग आ रहा है कि उसने जो है काफ़ी अच्छे से महारानी से बात करी और बहुत ही बुद्धिजीवियों जैसी बात करी, तो महारानी इम्प्रेस हो गई। She told her husband that she desperately wanted to see a bird just like the one in her dream. तो महारानी ने महाराज को बताया और उन्होंने बोला कि वो बहुत ही ज़्यादा चाहती हैं she wanted to see a bird and desperately desperately मतलब बहुत ही ज़्यादा किसी चीज़ को चाहना, दिल से चाहना। तो बहुत ही ज़्यादा चाहती हैं कि उनको ये जो पंछी है, ये जो स्वर्ण बतख है, उनको दिखे, जो उनके ड्रीम में उन्हें दिखा। So the king asked his ministers to find out all that they could about a bird such as this. तो महाराज ने क्या किया? महाराज गए मंत्रियों के पास। महाराज ने पूछा कि भाई मंत्रियों बताओ ऐसा कोई बर्ड है या नहीं, और सब कुछ ढूंढो इस बर्ड के बारे में, इस पंछी के बारे में। He was told that such a bird did exist but was extremely rare and difficult to find. तो मंत्रियों ने क्या कहा? मंत्री ने कहा कि महाराज एक पंछी तो है ऐसा, लेकिन वो बहुत ही ज़्यादा रेयर है, मतलब वो बहुत ही कम नंबर्स में है और डिफ़िकल्ट टू फाइंड है और उसको ढूंढना बहुत मुश्किल है। तो मंत्रियों ने ये बताया। They advised him to build a beautiful lake on the outskirts of Banaras so that he may attract such rare and lovely creatures to reside there. तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने सजेशन दिया, उन्होंने एडवाइस किया, मतलब उन्होंने अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया महाराज को। और वो क्या था कि महाराज आप एक बहुत ही सुंदर झील बनाइए, ब्यूटीफुल लेक, सुंदर झील बनाइए, क्योंकि इस सुंदर झील पर क्या आएंगे? सारे पंछी आएंगे जो बहुत ही ज़्यादा रेयर हैं और सुंदर है, लवली क्रिएचर्स हैं, और वो यहाँ पर रहने आएंगे। आपको ये झील कहाँ बनानी है? आउटस्कर्ट्स ऑफ बनारस, बनारस शहर के बाहरी जगह पर बनानी है, ताकि ये झील आकर्षित कर सके इन पंछियों को जो काफ़ी रेयर हैं। In this way the queen might have her wish. तो अगर पंछी वहाँ पर आ जाएंगे तो महारानी साहिबा की जो इच्छा है वो पूरी हो जाएगी, उन्हें जो चाहिए था उन्हें मिल जाएगा। Towards the north on Mount Sitakuta there lived about 90,000 wild geese headed by beautiful golden goose called King Dhatarattha. तो यहाँ पर क्या बता रहे हैं? यहाँ पर बता रहे हैं कि नॉर्थ में एक माउंटेन थी, एक पहाड़ था जिसका नाम था सिटाकोटा, और वहाँ पर ये जो नब्बे हज़ार वाइल्ड गीज रहे, इनका राजा कौन था? इनका राजा था हमारा गोल्डन गूस, काफ़ी सुंदर जो था गोल्डन गूस इनका राजा था। और उसका नाम क्या था? उसका नाम था धतरथा, तो उसे राजा धतरथा बुलाया जाता था। ऑल राइट, आगे चलते हैं। He got to hear of this exquisite lake surrounded by water lilies and lotuses floating on the surface. तो हमारा ये जो किंग दतारथा था, इसने ऑब्वियसली सुना कि हाँ भाई एक बहुत ही सुंदर लेक है, झील है, हिंदी में झील कहते हैं लेक को, तो एक बहुत ही सुंदर झील है जो क्या करती है? बनारस के बाहर है और उस पर कमल तैर रहे हैं और उस पर लिली का फूल भी तैर रहा है। तो ये जो है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा एंटाइसिंग था, काफ़ी ज़्यादा आकर्षित करने वाला था इन सब के लिए। The king had invited all the birds to come and live on it, promising that none of them would ever be harmed. तो जो राजा था उसने सबको प्रॉमिस किया था, सबसे वादा किया था सारे पंछियों से कि आओ और रहो मेरे इस झील पर और किसी को भी कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, कोई भी हार्म नहीं आएगा। Corn was scattered on a daily basis in order to attract the birds. और इन सारे पंछियों को आकर्षित करने के लिए मक्के के दाने भी रोज फैलाए जाते थे ज़मीन पर ताकि वो आए और खाएं। So a couple of geese went up to their king, the golden goose, and told him that they were quite tired of living up on the mountains and would like to see this wonderful lake where they had been promised food and protection. तो थोड़े जो गीज थे वो आए महाराज के पास, किंग दशरथा के पास, और उन्होंने कहा कि भाई हम थक गए हैं यहाँ पहाड़ों पर रहते रहते और हमें ये जो सुंदर झील है बनारस के बाहर हमें वो देखनी है, जहाँ पर महाराज ने बोला है कि तुम्हें खाना और सुरक्षा मिलेगी। उसने वादा किया है, ये promised food and protection. The king agreed to their request and took the flock down south towards Banaras. तो महाराजा दशरथा भाई मना नहीं कर सकते, तो उन्होंने क्या किया, वो मान गए कि भाई चलो ठीक है, तुमको इस झील पर लेके चलते हैं, अगर सुरक्षा प्रॉमिस करी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वो फिर नॉर्थ में रहते थे, उत्तर में रहते थे, तो वो दक्षिण की तरफ आए, बनारस की तरफ। Meanwhile, at the lake, King Bahupataka had placed hunters all around in order to capture any golden goose that happened to pass by. तो हाँ, इतनी देर में ही क्या हुआ या इतने ही टाइम में क्या हुआ कि जो हमारे राजा थे बहुपताका बनारस के, उन्होंने क्या किया, उन्होंने हर जगह शिकारी बिठा दिए इस झील के आसपास। क्यों? ताकि ऑब्वियसली जैसे ही ये स्वर्ण बतख दिखे तो शिकारी उसे पकड़ लें। So the next morning when the head hunter saw this flock of geese approaching, he was very excited to see their golden leader. तो अगली सुबह जैसे ही हमारा ये जो पूरे नब्बे हजार का झुंड था बतखों का, ये पहुंचा यहाँ पर बनारस की झील के पास, तो जब उड़ते हुए देखा, जो हेड हंटर था, जो शिकारियों का एक तरीके से हेड था वहाँ पर, उसने उड़ते हुए देखा तो उसने ऑब्वियसली गोल्डन लीडर देखा कि हाँ भाई एक तो स्वर्ण बतख दिख रहा है मुझे उड़ता हुआ, तो वो बहुत खुश हो गया। He immediately went about setting up a snare among the water lilies and lotuses, as he knew that the leader would definitely be the first to alight. तो दोस्तों यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर जो हमारा शिकारी था उसने क्या किया, एक स्नेयर सेटअप कर दिया। तो यहाँ पर दोस्तों स्नेयर का जो मतलब आ रहा है वो आ रहा है ट्रैप मतलब जाल बिछाने का। तो उसने क्या बिछा दिया? जाल बिछा दिया, पानी में जाल बिछा दिया कि जैसे ही इस पर उतरेगा स्वर्ण बतख उसे पकड़ लेंगे। The whole flock came flying down in one mighty swoop. And as expected, it was the king's foot that touched the water first. तो जो पूरा फ्लॉक था उनका वो एक ही साथ एक तरीके से नीचे की तरफ़ मुड़ गया मतलब ज़मीन की तरफ़ आने लगा। और जैसा कि एक्सपेक्ट किया था, आशा करी थी, सबसे पहले स्वर्ण बतख ने ही अपना पैर पानी में रखा। He was ensnared and could not escape. तो जो स्वर्ण बतख था हमारा वो एनस्नेयर हो गया। ये पास्ट टेंस है और इसका मतलब क्या होता है दोस्तों, वो ट्रैप्ड हो गया मतलब फंस गया। तो जाल में फंस गया, ट्रैप में ट्रैप्ड हो गया, ट्रैप में ट्रैप्ड हो गया, फंस गया। आगे चलते हैं। Seeing this, the other geese flew into a panic, but none had the courage to try to free their king and so flew back to Mount Sitakuta for safety. तो जैसे ही बाकी सारों ने ये देखा कि अरे महाराज तो फंस गए हैं, उन सबको डर लग गया, तो वो सब डर गए। तो अब उन्होंने डर लगा तो उन्होंने क्या किया, उनमें इतनी हिम्मत नहीं थी, इतना करेज नहीं था कि वो जाके अपने महाराज को छुड़ा सके, फ्री कर सके उन्हें जाल से। तो वो सब डर के मारे वापस माउंट सीताकोटा चले गए सुरक्षा के लिए। ऑल एक्सेप्ट वन, सब चले गए लेकिन एक नहीं गया, ये वन, इसके सिवा बाकी सब चले गए, ये नहीं गया। He was the chief captain Sumukha, और ये कौन था जो नहीं गया? ये था सेनापति Sumukha. King Dhatarattha entreated him to fly to safety too, as he would surely be captured if he stayed by his side. तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, किंग दतारथा जो है वो बोल रहे हैं सुमुखा को कि तुम भी यहाँ से चले जाओ, अदरवाइज तुमको भी कैद कर लिया जाएगा, तुमको भी पकड़ लिया जाएगा। तो ये जो वर्ड लिखा है दोस्तों एंट्रीटेड, ही एंट्रीटेड हिम, तो इसका मतलब है कि उन्होंने उससे रिक्वेस्ट किया, काफ़ी ज़्यादा सिंसियरली रिक्वेस्ट किया, मतलब काफ़ी अच्छे से बोला और काफ़ी ज़्यादा अच्छे से बोला कि भाई प्लीज़ तुम चले जाओ यहाँ से अपनी सुरक्षा के लिए, वरना तुम्हें भी कैप्चर कर लिया जाएगा, पकड़ लिया जाएगा, बंदी बना लिया जाएगा। ऑलराइट, आगे चलते हैं। But Sumukha replied that he would never desert his master in the face of danger. तो सुमुखा ने क्या बोला कि मैं अपने मास्टर को नहीं छोड़ूँगा जब उनकी जान को खतरा हो, जब वो नुकसान में हो एक तरीके से, बेसिकली जब वो डेथ के सामने हो तो मैं उन्हें नहीं छोड़ूँगा।
तो अब मैं अपने गुरुजी को नहीं छोड़ सकता। And would either try or save him or die by his side. तो मैं कोशिश करूँगा और बचाऊँगा या फिर उन्हीं के साइड में अपनी मौत पाऊँगा। At this point, the hunter approached and as Sumukha saw him, he decided to appeal to his compassion. तो इस टाइम पर क्या हुआ? इस टाइम पर जो हमारा शिकारी था वो इनकी तरफ़ चल के आने लगा। तो सुमुखा ने क्या सोचा? सुमुखा को लगा कि वो कोशिश करेगा कि वो हंटर से थोड़ी करुणा वाली बात करे, सहानुभूति वाली बात करे, दया भाव वाली बात करे कि हंटर को दया आ जाए उन दोनों पे। The hunter asked the golden goose about death. तो जो हमारा शिकारी था उसने क्या किया? उसने बतख से पूछा, स्वर्ण बतख से कि मुझे मौत के बारे में बताओ। He replied that when one's time was up, it was no use to struggle against what was fated and one must just accept it. तो जो हमारा गोल्डन गूस है उसने काफ़ी अच्छी बात करी। उसने कहा कि जब किसी का टाइम, किसी का समय जो है वो ख़त्म हो जाता है, it gets up, right, जब उनका टाइम या उनका जो समय है इस धरती पे वो ख़त्म हो जाता है तो संघर्ष करके उसके अगेंस्ट, उसके खिलाफ संघर्ष करके कोई फ़ायदा नहीं है, कोई यूज़ नहीं है, कोई काम नहीं है, क्योंकि what was fated, जो किस्मत में लिखा है, डेस्टिनी में लिखा है वो होगा ही, and one must just accept it. और जो भी इंसान है या जिसके साथ भी हो रहा है उसको वो चीज़ बस मान लेनी चाहिए और एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, संघर्ष नहीं करना चाहिए उसके प्रति। The huntsman was very impressed with his grace and wisdom. तो जो हमारा शिकारी था उसको ये बात बहुत पसंद आई और उसको ये बुद्धिमान वाली जो एक तरीके से पोस्चर था स्वर्ण बतख का और जो बातें थी वो काफ़ी अच्छी लगी। He then turned to Sumukha and asked why he had not fled with the other birds even though he was free to do so. तो यहाँ पर वो पूछ रहा है सुमुखा कि तुम क्यों नहीं उड़े, तुम क्यों नहीं भागे, जो तुम्हारे पास चांस था, मौका था बाकी पंछियों के साथ, तुम यहाँ क्यों रुके हो? तो सुमुखा ने कहा कि जो गोल्डन गूस है was his king, best friend and master and that he could never desert him even at the cost of his own life. तो उसने कहा कि ये जो स्वर्ण बतख हैं ये मेरे राजा हैं, मेरे प्रिय मित्र हैं और मेरे गुरु हैं, मैं इनको छोड़कर नहीं जा सकता। तो दोस्तों डेजर्ट का मतलब क्या हुआ? डेजर्ट का मतलब होता है किसी को छोड़कर चले जाना, उनको अबैंडन कर देना, तो अगर आप किसी चीज़ को छोड़कर चले जाते हैं तो आप उसे डेजर्ट कर देते हैं। तो मैं उन्हें छोड़ नहीं सकता जबकि मेरी मौत मेरे सर पर खड़ी हो या मेरी जान को खतरा हो, मैं तब भी नहीं छोड़ सकता। Hearing this, the hunter realized that these were a couple of birds of great nobility. तो ये सुनने के बाद जो हमारा शिकारी था उसको ये समझ आया, उसको ये रियलाइज़ हुआ कि ये जो पंछी हैं ये काफ़ी उच्च कोटि के पंछी हैं, काफ़ी अच्छे पंछी हैं। He did not much care for his own king's reward. तो जो हमारा शिकारी था उसने क्या किया, उसने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया कि उसको भी कोई प्राइज़ मिलेगा, कोई रिवॉर्ड मिलेगा। उसने सही चीज़ करने की सोची और उसने उनको छोड़ देने की सोची, उनको आज़ाद कर देने की सोची। He told Sumukha that as he was ready to die for his king, he would set them both free to fly wherever they wish. तो उसने सुमुखा को बोला कि क्योंकि तुम अपने राजा के लिए मरने तक के लिए तैयार हो तो मैं तुम दोनों को आज़ादी दे दूंगा और तुम्हें जहाँ जाना हो तुम वहाँ जा सकते हो। So this was the story. All right. तो दोस्तों चलिए अब चलते हैं सवाल की तरफ जो हमें दिख रहा है पैसेज के एंड में, और इस सवाल का जवाब देते हैं। क्वेश्चन है कंसेंसस और हमें क्या ढूंढना है, इसका मीनिंग ढूंढना है out of the given option choices. तो ऑप्शन चॉइस में हमें दिया गया है सबसे पहले हार्मनी। तो दोस्तों हमें ये याद करना है कि कंसेंसस यूज़ कहाँ किया गया था पैसेज में। तो कंसेंसस यूज़ किया गया था कि आपको सबको आपस में बैठकर ये फिर बिठाना था अपनी ऑब्जर्वेशंस पूल करने के बाद कि क्या एनिमल है। तो आप सबको अपना ओपिनियन साथ में डालकर अग्री करना था, एक दूसरे से मानना था कि हाँ भाई यही है, सबको साथ में एक ही दिमाग से काम करना था। तो वो कंसेंसस के सेंस में यूज़ हुआ था। तो कंसेंसस का मतलब थोड़ा बहुत क्या आ रहा है हमारा कि कुछ साथ में बैठकर समझना था। अब ऑप्शन वन कहता है harmony, which is a word very close to peace, right. अगर आप किसी के साथ हार्मनी में है तो पीस में है, आप उनसे लड़ाई झगड़ा नहीं कर रहे हैं, आप शांति से उनके साथ हैं, तो it is peaceful existence. तो हम यहाँ पर शॉर्ट में पीस लिख देते हैं। तो दोस्तों शांति की बात नहीं आ रही है, कंसेंसस का मतलब शांति नहीं होता, तो इसलिए हम इसको नहीं लेंगे। ऑप्शन टू कहता है अग्रीमेंट, और ऑब्वियसली कंसेंसस में हमारे पास क्या आ रहा है, मीनिंग आ रहा है कि कोई भी चीज़ जो है वो साथ में हो रहा है। सो ऑब्वियसली कुछ लोगों के बीच में अग्रीमेंट हो रहा है, वो लोग मान रहे हैं कि हाँ भाई ये चीज़ हो सकती है, तो इसको हम स्टैंड बाय पर रख कर चलते हैं। Then we have option three जो कहता है इंफॉर्मेशन। तो अगर आप वहाँ पर आप मीनिंग लगाएं कि भाई हाँ इन्फॉर्मेशन तुम सबको आपस में रखनी थी, तो दोस्तों उसका कोई लॉजिक नहीं आ रहा क्योंकि पूल, पूल your observations already बोल चुका है जू कीपर।
So no use. Option four कहता है ऑर्डर। अगेन कोई इसका यहाँ पर मीनिंग नहीं आ रहा कि आपको चीज़ों को एक ऑर्डर में रखनी चाहिए थी। यहाँ पर ऑर्डर कोई बात नहीं है। अगर वो सब लोग अपने ऑब्जर्वेशन साथ में डालते और फिर एक निष्कर्ष पर पहुँचते कि हाँ भाई ये था, क्योंकि मैंने उसके कान पकड़े, मैंने उसके पैर पकड़े, मैंने उसका ये पकड़ा, मैंने उसका वो पकड़ा, तो पकड़ के आइडिया लग जाता कि यहाँ भी हमने पार्ट्स पकड़े हैं और यह इतना बड़ा एनिमल है तो elephant हो सकता है, क्योंकि उसके कान कैसे थे, एक बिग फैन जैसे थे, राइट। तो हमें हमारा जवाब मिल चुका है ऑप्शन चॉइस टू अग्रीमेंट। और ये किसका मीनिंग है दोस्तों? कंसेंसस का। Thank you so much for watching the video.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।